अमित्रों स्वागत आप सभी का हमारी इस चैनल में इस वीडियो में हम सभी लोग टीजी टिकला की तयारी करेंगे और इस वीडियो में हम लोग भारती चित्रकला की सैलियों का अध्यन करेंगे जिसमें जो महतपूर सैली अजंता सैली तो इस वीडियो में हम लोग अजंता सैली का ही अध्यन करेंगे इसके बाद अभरंग सैली हो गया पाल सैली हो गया गुजराज सैली हो गया राजस्थानी सैली हो गया मालवा सैली हो गया जैन सैली हो गया बूदी सैली विकानेर सैली जैपूर सैली नाथद्वार सैली किसंगड सैली पहाडी सैली गुलेर सैली बड़भाव सैली बसोली सैली तो जट कलू कुलू सैली मंडी सैली तो जितनी भी सैलियां हैं सभी सैली का अध्यन करेंगे क्योंकि यहां से एक दो प्रश्ण नहीं कम से कम 4-5 प्रश्ण TGT की परिच्छा में पूछे जाते हैं तो चलिए सबसे पहले आज जो वीडियो फोकरस है इस पर अजनता सैली पर है यह वीडियो तो अजनता सैली को समझेंगे अच्छी तरह से तो अजनता सैली का विकास जो है ओ शूंग बंस कुसार बंस गुप्त बंस वाकाटक बंस तथा चालुक बंस के सासक के सासनकाल में ह तो इसको ध्यान से सुन लिजिए अजंता सैली का जो विकास हुआ है इन सभी राजबंसों के सासनकाल में हुआ है ओ राजबंस काउन से हैं सुंग राजबंस है कुशाड है गुप्त काल है वाका टक है और चालुक बंस के सासकों के सासनकाल में हुआ है अनेक विद्वानों ने अजंता सैली को भिन भिन नामों से पुकारा है ठीक जैसे पार्शी ब्राउन ने इस सैली को धर्म से अध्यात्मत्य से सम्वंदित होने के करण बौध कला के नाम से पुकारा है वहीं रायकृष्ण दास ने जो है गुप्त राजाओं के भारी परभाव के करण इस सैली को गुप्त कला या गुप्त सैली के नाम से पुकारा है तो किसने रायकृष्ण दास ने अजंता सैली को गुप्त सैली के नाम से पुकारा है चलिए आगे देखते हैं कला समिश्कों ने इस सैली के निमनुवत तीन बर्गों में विभाजित किया है क्या वर्डात्मक सैली, रूप भैदिक सैली और अलंकारिक सैली ठीक तो पहला वर्डात्मक क्या है तो वर्डात्मक में जातक कथाओं का वर्डंग किया गया है चित्र मिलेगा थिक तो जातक कथाओं से संबंधित जो चित्र मिलते हैं उनको वर्णात्मक सहिली के स्रिवड़ी में रखा जाएगा दूसरा जो है रूप भैदिक वर्ग के अंतरगत क्या रखा जाएगा तो इसमें बोधि सत्य पदम पाड़ी मरडासन राजकुमारी और कृष्ण वरड़ा लोकपाल आदिक के जीवन का प्रभाव शाली तता आब इसमर्डिय भाव बिंजना के से युक्त चित्रांकन जो अजन्ता के चित्रों में ठीक उसको अलंकारिक सेली के अंतरगत रखा जाएगा तो अजन्ता में जो है वो तीन बर्ग में अजन्ता के चित्रों को कलासनिचकों ने तीन बर्गों में विभाजित किया है वाड़ात्मक सेली रूप भैदिक वर्ग और अलंकारिक बर्ग मे आगे देखते हैं आगे है तो सबसे पहले जो है कालपनिक परपेच में तो यहाँ पर कालपनिक परपेच जो है वो क्या है उसका मतलब है कि अजन्ता सैली के जो बिसेस्ताएं हैं उस बिसेस्ताओं को यहाँ पर हम देखेंगे कि अजन्ता सैली में कौन-कौन सी कालबनिक परपेच अजन्ता का जो परपेच विशेश परकार का है अन्यक अस्थानों पर विबिन समयों के दृस्यों को एक ही चित्र में अंकित कर दिया गया है फिर भी संपूर चित्र एक सुत्र में विद्धिमान रहता है ऐसा होने पर भी दर्सकों को कोई आसवाभिक्त अत्वा कटनाई का सामना नहीं करना पड़ता है दर्सक सोता है उसी द्रिष्ट के बिंद मुख बिंद पर पहुच जाता है जहां से चितरकार ने चितर की रचना की है तो अजन्ता ने बहु उद्देशी परपेच का पालन किया है तो ध्यान से देखेगा अजन्ता में जो रेखा या रेखाएं बड़ी कुसलता के साथ उसका अंकन किया गया है ये रेखाएं सजी होकर गतिमान है और आकरित के अनरूप यथा अस्थान गुलाई उभार घनत च्छाया परकास तथा यहां तक कि सूच में से सूच मुभाव भी सफलता से ब्यक्त करने में सच् ठीक और कोमलता के साथ साथ रेखाएं रेखाओं में अटूट परवावी है अगले विसेश्ता के अजनता की तो रंग की देखते हैं तो अजनता में जो रंग का बिधान सादा है और हरे रंग की छटा निराली है ठीक तो हरे रंग का जो परियोग किया गया है उसकी छट करती हुई यूती हरे रंग से रंग कर ताजगी दिखाई गई है केवग सीमित रंगों से विभिन प्रकार के रंगों का स्वाय यूजन तथा प्रियोग भी ही अजन्ता के चित्रों की मौलिकता है और गेरू और रामरज, हिन्रोंजी, नील, काजल तथा चूने से ही सारा च तो ध्यान देने वाली बात है गेरू, रामरज, नील, काजल और चूने से सारा चित्रड़ किया गया है किस चित्रों को अजन्ता के चुत्रों को ठीक तो चलिए चमक दमक अभी वी इनकी बनिय चित्तार प्रसंसा के पात्र हैं अभी भी उनकी चमक नहीं गई है आगे देखते हैं नारी चित्रण में क्या है जन्ता में तो अजन्ता साहिली की जो विशेषता है उसमें नारी चित्रण भी देखने को मिला है तो अजन्ता के कलाकारों ने नारी के विभिन रूपों का सुंदर ढंग से देवी का चित्र परसिद्ध है और राहुल समरपड चित्र में बुद्ध की पतनी ये सोधरा अपने एक लोते पुत्र तथागत के चड़ों में समरपित करती हुई दिखाई देती है तो इसतरी सहचरी माता प्रेम का और प्रेशी के सासाद नर्थ की सेवका और रूपों मे बेक्त किया है तो जहां तक नारी के संदर नारी को संदर का परतीक माना जाता है परंतु अजनता के चित्रों में नारी को कला की अधिश्ठाति देवी के रूप में माना है ठीक भोतिक या सारीरिक आकरशल का केंद्र ना होकर आध्यातिमिक्ता वासल करुड़ा योम सक्ति का परचायक है अधिकतर नारी अर्दनगन रूप में चित्रित है परंतु उन कला के उपासकों ने उस रूप में भी सालिंता का जो दर्सन कराया है वाभिस्त में अधिति है अगला क्या है केंद्रे संयोजन तो केंद्रे संयोजन पर अगर ध्यान देख अजनत में मुख रूप से मध्ध में तथा दूसरी आकरतियों से कुछ बढ़ा बनाया गया है। ध्यान दीजे अजन्ता में मुख आकृत को मध्ध में तथा दूसरी आकृतियों को कुछ बड़ा बनाया गया है जिसमें देखने वालों की निगा मुख आकृत पर आसानी से पहुच जाती है ठीक अलंकरण की बात अगर करें अजन्ता के चित्रों में तो अजन्ता की चित्रकला में मुकोट बस्त तथा अभुशन में अलंकरण हुआ है यह देखने योग है इसमें मीन, मकर, हाथी, हंस, तोता, कमल, हिरन, बैल तथा विभिन प्रकार के फूल दृष्ट गोचर होते ह इन अलंकरण की आलेखनों में कलपना, प्रवा, संतुलन, बल, गति, लए तथा भावक्ता बड़ी सजीवता से प्रकट होती है धार्मिक्ता की बात अगर करें तो अजन्ता के चित्रों में बवध धर्म की अधिक शाया है अधिक तर चित्र प्रसन मुद्रा में चित्रित हैं बुद्ध का चित्र आकर्षिक आश्चर चकिद दिखाया गया है, तो कहने का मतलब है अजन्ता का जो चित्र है वो बहुत धर्म की अधिक उस पर छाया पड़ती है तो आपने आज यहां पर अजन्ता के चित्र सेली या अजन्ता शैली के बिषय में पढ़ा आपको इ वीडियो में फिर हम किसी नई सैली के साथ आएंगे ठीक तब तक के लिए जैन